अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD Urdu ज़ुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेसन में आपको ब्रेक और ब्रेक एट पॉइंट के मुतालिक बताने जा रहा हूं। आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं अपना लेसन। AutoCAD के ऊपर डबल क्लिक करें, आपके पास अपना आपका AutoCAD ओपन हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले जैसे आपका AutoCAD ओपन हो जाए, सबसे पहले हमेशा की तरह अपने यूनिट सेटअप्स यूएन एंटर करें अपने कीबोर्ड से, इंजीनियरिंग फिट्स और इंच, ओके, डी एंटर कर दें और मॉडिफाइड के अंदर चले जाएं और अगेन इंजीनियरिंग फिट्स और इंच, ओके, और आप इसे क्लोज कर डालें। अब आप व्यू के अंदर चले जाएं, डिस्प्ले के अंदर आ जाएं, यूसीएस आइकन और इसे ओरिजिन कर दें तो ये अपनी जगह पर ये लॉक हो जाएगा आपके पास। तो डियर स्टूडेंट्स, अब स्टार्ट करते हैं अपना लेसन। आज हम जो चीज़ देखने जा रहे हैं वो हमारे पास क्या है, ब्रेक और ब्रेक एट पॉइंट। आपके पास देखें एक ऑब्जेक्ट हो सकता है, ये मेरे पास मेरा ऑब्जेक्ट है, मैं इस ऑब्जेक्ट को ब्रेक करना चाह रहा हूँ, यानी कि इसको मैं कट बनाना चाह रहा हूँ। अब आप इसे क्लिक करें तो ये वन टू ऑल एक ऑब्जेक्ट है। अब आप अगर ब्रेक के ऊपर आ जाएं, देखिए आपके पास ब्रेक एट पॉइंट है, यहाँ पर आ जाएं, आप इसे कहते हैं यहाँ से इस तरफ की तरफ एक कट ले आओ, तो आपके पास कोई फर्क नजर आया? कोई भी फर्क नजर नहीं आया है। फिर देखिएगा मैंने ये ले लिया, एक पॉइंट में से ये देता हूँ, दूसरा पॉइंट में इसको ये साइन कर देता हूँ। तो अब देखिए डियर स्टूडेंट्स, अब जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ तो ये देखिए ये मेरे पास एक अलग से ऑब्जेक्ट बन चुका है, ये अलग हो चुका है और ये अलग हो चुका है। तो ये आपके पास ब्रेक एट पॉइंट ब्रेक है। देखिए ये सिंपल आपके पास ब्रेक एट पॉइंट है। फिर तक देखिए कैसे आप ब्रेक एट पॉइंट के ऊपर आ जाएं, आप इसे एक ऑब्जेक्ट ये देते हो, दूसरा ऑब्जेक्ट आप इधर क्लिक कर देते हो। अब जब मैं इधर क्लिक करूंगा तो ये दो पीसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। आपके पास एक पीस ये रहा और एक पीस आपके पास इस तरफ को रहा, तो इसको कहा जाता है ब्रेक एट पॉइंट। इसी तरह से जो डियर स्टूडेंट्स इसमें जो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स इसमें जो हमारे पास नेक्स्ट कमांड आती है वो क्या है आपके पास ब्रेक। ब्रेक की जो आपके पास सबसे पहले शॉर्टकट आती है वो आपके पास क्या है, बी आर. अपने कीबोर्ड से आप बी आर एंटर करें तो आपके पास आपका ब्रेक एक्टिव हो जाएगा। तो ब्रेक मोस्टली यूज होता है, ब्रेक एट पॉइंट इतना यूज नहीं होता। ब्रेक में कंसेप्ट क्या है, ब्रेक में आपको बीच में गैप दे देगा, ब्रेक दे देगा। आप ब्रेक के ऊपर आ जाओ, आप इसे एक पॉइंट दे दो और दूसरा पॉइंट इसे कहीं भी दे दें, तो इन दोनों के बीच में जो आपके पास गैप आएगा वो आपके पास ब्रेक बन जाएगा। देखिए इसने क्या किया, आप ऑब्जेक्ट को क्लिक करें तो ये आपके पास मुकम्मल एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है, बीच में ब्रेक आई हुई है। इसी तरह से आप इसको वैल्यूज भी दे सकते हैं। ब्रेक के ऊपर जाएं, एक पॉइंट आपका ये रहा, माउस को आगे जाने लाएं, आप इसे कहते हैं वन फिट्स पे कट दे दें। अब ये क्या करेगा, इसको यहां से आगे वन फिट्स का कट्स बनाकर आपको दे देगा। आप इधर आ जाएं, एक क्लिक इधर कर दें और दूसरा क्लिक यहाँ पे करके देखिए ऊपर, तो आपके पास ये वन फिट्स का कट्स बना हुआ होगा। इसी तरह से अगेन आप ब्रेक के अंदर आए, आपके पास एक पॉइंट ये है, माउस को आगे की तरफ लाएं, तीन फिट्स की वैल्यू देकर एंटर कर दें। अब अगेन आप इधर चले जाएं, एक पॉइंट ये है, दूसरा पॉइंट आपके पास ये आ चुका है और ऊपर की तरफ क्लिक कर दें तो आपके पास यहाँ पर कितनी वैल्यू आ गई है, तीन फिट्स की वैल्यू आ चुकी है आपके पास। तो डियर स्टूडेंट्स, ये तो हमारे पास कुछ फंक्शंस थे ब्रेक के। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होते हैं, उस वक्त तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। लेकिन मज़ीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन करवाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको xpacademy.com की तरफ से सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जो बजरिया TCS आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दिया जाएगा। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर यह भी मैं आपको बताता चलूँ, अगर आपको इन वीडियोस की DVD या मास्टर क्वालिटी आपको चाहिए वीडियोस, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए हमारा एड्रेस है xpacademy@ymail.com या आप हमें कॉल कर सकते हैं zero three four three nine zero one seven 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 nine पर। अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट सेशन फिर मिलते हैं, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।